जय महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको नौ ऐसी भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा जिनका फरवरी से लेकर के दिसंबर तक योग बहुत ही अच्छा है। चौदह जनवरी से ही इनका योग बहुत ज़्यादा शुभ शुरू हो जाएगा और दिसंबर तक 2023 लास्ट तक इनका योग बहुत ही अच्छा चलेगा। दोस्तों, ये राशियां हर प्रकार के कार्यों में सफलता हासिल करेंगी। कैरियर के मामले में मूल निवासियों के प्रयासों का फल मिलेगा। व्यवसाय में अपेक्षित सफलता प्राप्त करने के लिए इन राशियों का योग बहुत अच्छा है। जो व्यक्ति प्रत्येक कार्य में रुकावट का अनुभव महसूस करते हैं, उनके आ रहे सारे रुकावटें दूर हो जाएंगे। शुरुआत के महीनों में आपको विशेष सफलता मिलने वाली है। दोस्तों, यह साल आपके लिए बेहद ही खुशियां भरा रहने वाला है, जिसमें से पांच राशि तो ऐसी हैं जिनके लिए यह साल बेहद ही लाभकारी रहेगा। कुछ राशि ऐसी हैं जिनको दोबारा से संघर्ष का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, 2023 नए साल में कुछ ऐसे नियम आपको बना लेने हैं जिससे अगर आपकी राशि में दुख भरा हो, योग अच्छे ना हो, तब भी आपको दुख प्राप्त ना हो। व्यक्ति के कर्म करने से भाग्य बदल जाता है। तो आपको पहला नियम बना लेना है कि प्रतिदिन भगवान शिव को एक पुष्प अर्पण करना, एक चावल का दाना और एक पुष्प। प्रतिदिन आप नियम बना लेंगे, एक चावल का दाना और एक पुष्प आपको भगवान शिव को अर्पण करना है। प्रतिदिन ना कर सके तो सोमवार की सोमवार को ग्यारह पुष्प और ग्यारह चावल के दाने भगवान शिव को समर्पित करें। दूसरा है भगवान विष्णु की आराधना। प्रत्येक दिन भगवान विष्णु को पुष्प अर्पण करें और उनके सामने दीपक जलाएं। भगवान शिव के सामने भी दीपक जलाना है। हनुमान जी के चोले प्रत्येक मंगलवार को। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही प्रभावशाली है। जिन व्यक्ति के प्रत्येक कार्य में रुकावट आती है, शत्रु का भय है, कर्ज बढ़ता जा रहा है, कोर्ट कचहरी का चक्कर है या पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, उनको हनुमान जी का चोला जरूर चढ़ाना चाहिए प्रत्येक मंगलवार और शनिवार। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी के सामने दीपक जलावें और शनिवार के दिन शनिदेव के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाना प्रारंभ कर दीजिए। यह नियम बेहद ही चमत्कारी है। अगर आपके कुंडली में सर्पदोष है, कुंडली में पितृदोष है या किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, आप ये उपाय शुरू करिए, नहीं आपको कष्ट होगा और साथ ही आपकी प्रत्येक इच्छा भी पूरी होगी।
दोस्तों, राशियों की बात करें तो सबसे पहली है मेष राशि। मेष राशि बेहद ही भाग्यशाली राशि है। इस राशि वालों को पुत्र प्राप्ति का, धन प्राप्ति का व शरीर में निरोगता का वरदान प्राप्त होगा। हर प्रकार के कार्यों में आपको सफलताएं मिलेंगी। प्रत्येक मंगलवार को गौ माता को गुड़ जरूर खिलाएं। मेष राशि वालों के लिए बहुत ही जरूरी है। दूसरी जो राशि है वह है मिथुन राशि। दोस्तों, मिथुन राशि बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। इस राशि का योग बहुत ही अच्छा है। प्रत्येक बुधवार को भगवान गणेश जी को आप दुर्वादल अर्पण करेंगे, साथ ही मोदक और मीठा पान अर्पण करेंगे। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तीसरी जो राशि है वह है कर्क राशि, जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। कर्क राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक इच्छा पूरी होगी। पुत्र का, सरकारी नौकरी का, व्यापार में उन्नति का, बाहर जाने का, हर प्रकार का योग है आपका। अगली जो राशि है वह Singh Rashi. यह बहुत ही भाग्यशाली राशि है। इस राशि का योग बहुत ही अच्छा है। इस राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा और शीघ्र ही आपकी प्रत्येक इच्छा पूरी होगी। लेकिन कुछ रुकावटें भी आएंगी। ये नहीं है कि जिन राशियों की मैं जानकारी दे रहा हूँ इनको सिर्फ सफलता का ही योग है, कुछ असफलता का भी योग है। लेकिन मन में आपको अशांति नहीं रखनी है, मन में संतोष रखना है। अगली जो राशि है वह है तुला राशि, जिसका योग बहुत ही अच्छा है। तुला राशि वालों को विशेष सफलता मिलेगी और आपके सभी कार्य बनेंगे। तुला राशि के बाद में धनु राशि, फिर कुंभ और मीन राशि। दोस्तों, यह राशियां हैं जो बहुत ही भाग्यशाली हैं। रविवार को छोड़कर के प्रतिदिन पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाना प्रारंभ कर दें। इससे पुत्र प्राप्ति और धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो साल 2023 की यह भाग्यशाली राशियां हैं जो पूरा साल आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे।